कवर होने वाले हैं History से, जो कि पेपर आने वाला है और आपका अभी महात्मा गांधी University जो आपकी बनारस में है वहाँ का एग्ज़ाम चल रहा है, तो उसी दृष्टि से अन्य भी यूनिवर्सिटीज़ के बाद में एम जे पी का होने वाला है। तो किसी भी University आप बिलोंग करते हैं सभी University के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। मध्यकालीन भारत का इतिहास पढ़ेंगे हम, जिसकी शुरुआत बारह सौ छः ईस्वी से लेकर और उसकी बारह सौ सत्रह सौ सत्तावन तक रहता है इसका टाइम। तो चालीस क्वेश्चन कवर हैं इसमें। History पार्ट थ्री पार्ट दो अपलोड हो चुके हैं, नहीं देखा है उनके लिंक आपको इस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। First part second part video का प्रत्येक सब्जेक्ट का जरूर देखें, क्योंकि उसमें मैंने सारे के लिंक दे दिए हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। आई कैनट बटन देखकर भी आप शो हो जाएगा, वहाँ को भी टच करके देख सकते हैं और एंड स्क्रीन पर टच करके भी आप वीडियो देख सकते हैं। तो so please subscribe my channel for more videos of educational. शुरू करते हैं। मध्य इतिहास बारह सौ छः से चला और सत्रह सौ सत्तावन तक इसकी हम यहाँ पर अभी अध्ययन करेंगे, क्वेश्चन देखेंगे। all university exam दो हज़ार बाईस तेईस, ये सभी जितनी भी University हमारे इंडिया की हैं सभी University के लिए इम्पोर्टेंट है ये टॉपिक। तो आप किसी University बिलोंग करते हो वीडियो को अवश्य देखें, जिससे आप अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि इस बार जो है पैटर्न जो एग्ज़ाम का है वो आपका बदला गया है और पैटर्न आपका जो है वो आपका है ओ एम आर सीट के अकॉर्डिंग होगा। तो पहला क्वेश्चन है, पेटीकोट सरकार पंद्रह सौ साठ से लेकर पंद्रह सौ चौंसठ तक इसके बीच का समय है ये, के दौरान अकबर किस स्त्री के प्रभाव में रहा? तो यहाँ पर इसके ऑप्शन है आपके दिए हुए चार, मरियम, नूरजहाँ, महामनंगा, जोधाबाई। तो ऑप्शन आपका राइट जाएगा सी, महामनंगा। ये एक स्त्री थी जिसके प्रभाव में अकबर रहा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अकबर का जन्म कहाँ हुआ? तो स्थान से संबंध है ये, साहबान, अमरकोट में, लाहौर में, चंडीगढ़ में। ऑप्शन आपका राइट जाएगा बी, अमरकोट में जन्म हुआ था। किसका? अकबर का। तो पहला नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संत के आशीर्वाद से अकबर के पुत्र जहांगीर का जन्म हुआ? कभी कभी पूछ सकता है कि जहांगीर किसका बेटा था? अकबर का था। अकबर किसका, जहांगीर का पिता कौन था? अकबर था। तो यहाँ पर ऑप्शन चार दिए हुए हैं। पहला है निजामुद्दीन औलिया, नेक्स्ट है शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, सी है सलीम शेख सलीम चिश्ती, उपरोक्त में कोई नहीं, डी ऑप्शन। तो राइट आपका जाएगा सी, इसमें यही है शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से अकबर के पुत्र जहांगीर का जन्म हुआ। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच लड़ा गया या किसके बीच हुआ? तो इसमें भी आपके चार ऑप्शन हैं, चारों देख लेते हैं। इब्राहिम लोदी और अकबर के बीच, अकबर महाराणा प्रताप के बीच, अकबर और हेमू के बीच, नेक्स्ट है अकबर और बाबर के बीच। तो ऑप्शन आपका राइट जाएगा यहाँ पर सी, ये युद्ध जो था प्रथम पानीपत का वो अकबर और हेमू के बीच लड़ा गया।
अगला क्वेश्चन, हल्दी घाटी युद्ध कब लड़ा गया? इसके ऑप्शन चार दिए हुए हैं, देख लेते हैं चारों ऑप्शन। सन सत्रह सौ पंद्रह सौ बहत्तर में, सन पंद्रह सौ पचहत्तर में, सन पंद्रह सौ छिहत्तर में, सन पंद्रह सौ चौहत्तर में। राइट आंसर आपका जाएगा वो है सी, सन पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ। कब प्रारंभ की? तो यहाँ पर टाइम समय दिया हुआ है, पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में, पंद्रह सौ चौहत्तर में, पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में, सन पंद्रह सौ नब्बे में। तो ऑप्शन आपका राइट जाएगा पहला, सन पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। मुगल काल में मनसबदारी प्रथा किसने आरंभ की थी? मुगल काल में मनसबदारी प्रथा किसने आरंभ की थी? ऑप्शन चार हैं, शाहजहां ने, जहांगीर ने, अकबर ने या बाबर ने। आंसर आपका राइट जाएगा अकबर ने, सी। अगला क्वेश्चन है, चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन को चौदह वर्ष की उम्र में अकबर का राज्याभिषेक राज्याभिषेक किस स्थान पर हुआ था? तो ये ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पर, चार ऑप्शन हैं, बीकानेर, लाहौर, अजमेर, आमेर और जैसलमेर। तो ये ऑप्शन आपका राइट जाएगा सी, आमेर यानी अजमेर में हुआ था। अगला क्वेश्चन हमारा है, अकबर ने इबादत खाना कहाँ स्थापित किया? आगरा के किले में, सिकंदरा में, दिल्ली में, फतेहपुर सीकरी में। तो ये चार ऑप्शन है, ऑप्शन आपका राइट जाएगा डी, फतेहपुर सीकरी में अकबर ने इबादत खाना स्थापित किया। पानीपत का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया? सन इसमें टाइम दिया हुआ है, पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ चालीस, पंद्रह सौ छप्पन, पंद्रह सौ सत्तर। तो ऑप्शन आपका राइट जाएगा सी, पंद्रह सौ छप्पन में दूसरा पानीपत युद्ध लड़ा गया। अकबर की मृत्यु कब हुई? टाइम दिया हुआ है, सोलह सौ सोलह में, सोलह सौ चौवन में, सोलह सौ पाँच में, सोलह सौ आठ में। तो इसमें जो ऑप्शन आपका राइट जाएगा अकबर की मृत्यु का, तो वो सी है, सोलह सौ पाँच में अकबर की मृत्यु हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में, जहांगीर जहांगीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो यहाँ पर स्थान से संबंध में है। पहला है शिमला, दूसरा है अमृतसर, तीसरा लाहौर है, चौथा कश्मीर है ये। तो आपका डी ऑप्शन राइट है, जहांगीर की मृत्यु कश्मीर में हुई। खानवा का युद्ध बाबर ने किसको पराजित करके जीता? या खानवा के युद्ध में बाबर ने किसको पराजित किया? तो ऑप्शन आपका पहला है इब्राहिम लोदी को, दूसरा है हेमू को, सी राणा सांगा को और चौथा है सिकंदर लोदी को। तो ऑप्शन आपका जो राइट जाएगा वो रहेगा सी, राणा सांगा को।
खानवा नामक स्थान कहाँ पर है, यानी कि कहाँ है, किस भारत में किस जगह पर है? तो जौनपुर के निकट, इलाहाबाद के निकट, आगरा के निकट या फिर जयपुर के निकट। आंसर आपका हट जाएगा आगरा के निकट, यानी खानवा जो नामक स्थान है वो अकबर आगरा के पास है। पानीपत का प्रथम युद्ध किसने जीता, जो कि पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था? इब्राहिम लोदी ने जीता, मोदिनी राय ने जीता, दो ऑप्शन और हैं इसमें, बाबर ने जीता या जहांगीर ने। तो ऑप्शन आपका हट जाएगा बाबर ने। अगला क्वेश्चन हमारा है, चांदी का सिक्का सर्वप्रथम किसने चलवाया था? तो ऑप्शन यहाँ पे आपके चार दिए हुए हैं, सिकंदर लोदी, शेरशाह सूरी, हुमायूं, अकबर। ऑप्शन हट आएगा we, Sher Shah Suri ने पहला यानी कि सबसे पहले चांदी का सिक्का चलवाया था। अगला क्वेश्चन हमारा है, वीडियो लंबा जाएगी, चालीस क्वेश्चन है, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, किसान अभियान के तहत शेरशाह शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई, यानी कि किस अभियान, यहाँ किसान है, यहाँ यहाँ पे किस रहेगा, और अभियान के तहत शेरशाह इस शेरशाह सूरी लिख गया है, यहाँ पर शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई थी। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है चार, मालवा अभियान, कच्छ अभियान, रायसीन अभियान, कलिंजर अभियान। तो आपका आंसर आपका बनेगा इसमें कच्छ अभियान। तो कच्छ अभियान जो था उसके चलते शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई है। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन शेरशाह सूरी का उत्तराधिकारी था, यानी शेरशाह सूरी के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना? ऑप्शन चार हैं, आदिल खान, फिरोज शाह, इस्लाम शाह, आदिल शाह। राइट आंसर आपका सी है, इस्लाम शाह जो था वो शेरशाह सूरी का उत्तराधिकारी था। अगला क्वेश्चन है, कितने अपाहिज किसने, यहाँ पे कितने नहीं किसने है यहाँ पे, ठीक है, अपाहिज लोगों के संबंध में जानकारी प्राप्त कर जानकारी प्राप्त कर या इकट्ठा कर उन्हें गुजारा भत्ता दिया। तो यहाँ पर नाम दिए हैं अकबर, शेरशाह सूरी, जहांगीर, बाबर। आंसर आपका हट जाएगा बी, शेरशाह सूरी ने जो था अपाहिजों को सूची बनाकर और उनको गुजारा भत्ता दिया। अगला क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी की मृत्यु कब हुई? यहाँ पर सन दी हुई है, टाइम दिया हुआ है। नंबर ए ये दिया है पाँच नवंबर पंद्रह सौ चवालीस में, बाईस मार्च पंद्रह सौ पैंतालीस में, बाईस मार्च पंद्रह सौ पैंतालीस में और बाईस यहाँ पर उपरोक्त में कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका जाएगा यहाँ पर सी, पंद्रह बाईस मार्च पंद्रह सौ पैंतालीस में।
अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब गद्दी पर कब बैठा? संधि हुई है सन सोलह सौ चालीस में, सन सोलह सौ अट्ठावन में, सन सोलह सौ अड़सठ में, सन सोलह सौ पचपन में। तो ऑप्शन आपका राइट जाएगा बी, सोलह सौ अड़सठ में औरंगजेब गद्दी पर बैठा। शिवाजी ने सूरत की लूट कब की? यह प्रसिद्ध नगर गुजरात का था, ये शहर है, नगर है सूरत, उसकी लूट कब की थी शिवाजी ने? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं सोलह सौ छियासठ में, सन सोलह सौ सत्तर में, सन सोलह सौ अड़सठ में, सन सोलह सौ चौहत्तर में। ऑप्शन आपका राइट जाएगा बी, सन सोलह सौ सत्तर में शिवाजी ने सूरत को लूटा। अगला क्वेश्चन हमारा है, शिवाजी के मंत्रिमंडल को किस नाम से जाना जाता था? तो यहाँ पर चार नाम दिए हुए हैं, जिनमें अष्टमुखी, अष्टभुजी, अष्टप्रधान और अष्टाध्यायी। तो राइट आंसर आपका जो है वो सी है, अष्टप्रधान नाम से शिवाजी के मंत्रिमंडल को जाना जाता था। क्वेश्चन अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन है, शिवाजी मुगलों और मुगलों के बीच प्रथम संघर्ष कब हुआ? तो यहाँ पर टाइम है सोलह सौ पचपन में, सन सोलह सौ सत्तावन में, सन सोलह सौ अट्ठावन में, सन सोलह सौ साठ में। आंसर आपका राइट जाएगा सन सोलह सौ सत्तावन में। अगला क्वेश्चन हमारा है, शिवाजी की मृत्यु किस सन में हुई? यहाँ पर सन चार हैं, सोलह सौ उनहत्तर में, सन सोलह सौ पचासी में, सन सोलह सौ अस्सी में, सन सोलह सौ पचासी में। आंसर आपका राइट जाएगा सन सोलह सौ अस्सी, सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी का जन्म किस दुर्ग में हुआ था? तो कलिंज, यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला कलिंजर दुर्ग, नंबर दो चंडीगढ़, बी रायगढ़ और डी शिवनेर दुर्ग। तो शिवाजी का जो जन्म हुआ था वो ऑप्शन आपका डी राइट है, शिवनेर दुर्ग में हुआ था। अगला क्वेश्चन है हमारा, ग्रैंड ट्रंक रोड, ये हमारे भारत का सबसे बड़ा रोड है, तो इसका निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था उसके बारे में पढ़ लेते हैं। पहला है अलाउद्दीन खिलजी, दूसरा अकबर है, तीसरा हुमायूं है और चौथा है हमारा Sher Shah Suri. D option right है, शेरशाह सूरी ने जो है इसका निर्माण करवाया था। अगला, हुमायूं का मकबरा भारत के किस शहर में स्थित है या भारत के किस शहर में है? ऑप्शन है आपके जयपुर, इलाहाबाद, आगरा, दिल्ली। तो आंसर आपका ऑप्शन बनेगा दिल्ली। दिल्ली जो है वो हुमायूं का मकबरा स्थित है वहाँ पर। अगला क्वेश्चन हमारा है, शेरशाह का मकबरा किस जगह स्थित है, किस शहर में है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं काबुल, कंधार, मुंगेर, सासाराम। तो आंसर आपको बनेगा सासाराम में स्थित है किसका? शेरशाह का मकबरा। अगला क्वेश्चन, किस मुगल शासक का मकबरा पाकिस्तान के शहर लाहौर में स्थित है? तो यहाँ पर ऑप्शन चार दिए हैं, अकबर का, औरंगजेब का, जहांगीर का, शेरशाह सूरी का। ऑप्शन राइट जाएगा आपका शेरशाह सॉरी जहांगीर का जो मकबरा है वो पाकिस्तान के शहर लाहौर में स्थित है, जो कि वर्तमान में है, पहले पाकिस्तान एक ही था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इकतीस है, थर्टी वन, जहांगीर के शासनकाल में निम्न में से कौन चित्रकार था या थी? तो यहाँ पर ऑप्शन चार दिए हुए हैं, विशनदास, मनोहर, गोवर्धन, उपरोक्त में सभी। तो आंसर आपका राइट जाएगा उपरोक्त में सभी। ये सभी जहांगीर के शासन के दरबारी थे। अगला क्वेश्चन हमारा है, मुगल काल में कौन सी पहली इमारत पूर्ण रूप से संगमरमर द्वारा बनी थी? जहांगीर का मकबरा, मोती मस्जिद, ताजमहल। ऑप्शन डी आपका राइट है, आत्मादौला का मकबरा पहली इमारत थी जो मुगल काल में पूर्ण रूप से संगमरमर से बनी थी, सबसे पहली इमारत। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा मुगल बादशाह चित्रकला का महान पारखी था? मतलब से चित्रकला का महा बहुत बड़ी परख थी। तो उसमें भी ऑप्शन आपके चार दिए हुए हैं, हुमायूं, शाहजहां, अकबर, जहांगीर। तो क्वेश्चन ऐसे ही आ सकता है कि जहांगीर किस कला का महान परखी था, तो आप ऑप्शन देंगे चित्रकला का। यहाँ पर चित्रकला पूछा गया तो यहाँ पर जहांगीर राइट आंसर आपका है। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> जहांगीर जहांगीर के शासनकाल में मुगलों मराठों के बीच संधि कब हुई? भाई युद्ध होता है तो संधि भी होती है। तो आइए वीडियो पसंद आ रहा होगा आप लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखते कितने लाइक मिलते हैं। कोई माँ की कसम देता है, कोई पिता की कसम देता है, ऐसा कुछ नहीं है, आपका एजुकेशनल है। शेयर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों में। पहला ऑप्शन इसमें आपका है सन सोलह सौ चौदह में, बी है सन सोलह सौ सोलह में, सी है सन सोलह सौ पंद्रह में और डी है सन सोलह सौ सत्रह में। तो संधि जो इनके बीच हुई थी सन सोलह सौ सन सोलह सौ पंद्रह में हुई और ऑप्शन आपका राइट जाएगा सी। बढ़ते हैं आगे। लिखा है कि ताज बेगम का वास्तविक नाम क्या था? यहाँ पर आएगा मुमताज। ठीक है, यहाँ पर मैं मुमताज लिख दूंगा, अभी टाइप करूँगा तो। तो नाम इनका ऑप्शन है आपके चार, नूरजहाँ, चांद बीबी, फरहत बानो और अर्जुमंद बानो बेगम। तो राइट आंसर आपका रहेगा डी, अर्जुमंद बानो बेगम। शाहजहाँ का मकबरा भारत के किस शहर में स्थित है? Option D Delhi, A B Allahabad, D है लाहौर, सी लाहौर, डी आगरा। तो इसमें आपका तो शाहजहाँ का मकबरा वो आगरा में स्थित है। और ये भी पूछ सकता है कि ताजमहल किस शहर में है, तो आगरा में। मुमताज़ का मकबरा तो वो उसका भी आगरा में ही है। क्वेश्चन कैसे ही पूछ सकता है घुमाकर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अबुल हसन किस शासक का प्रसिद्ध दरबारी चित्रकार था? ऑप्शन है हुमायूं दरबार का, अकबर के दरबार का, जहांगीर। ऑप्शन एक और इसमें दिया है औरंगजेब। तो राइट आंसर आपको जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शैली का प्रभाव मुगल चित्रकारी पर नहीं था, चित्रकला पर नहीं था? उसमें ऑप्शन है फारसी, भारतीय, चीनी, बैक्टीरिया। तो ये बैक्टीरियाई जो शैली थी उसका जो प्रभाव मुगल काल मुगलकालीन चित्रकला पर नहीं था। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, बदायूं गेट कहाँ स्थित है? अक्सर कंफ्यूज आते हैं कि बदायूं गेट तो बदायूं में होगा। आइए ऑप्शन देख लेते हैं, दिल्ली में, आगरा में, जहानाबाद में है बदायूं में। तो ऑप्शन आपका राइट जाएगा Delhi gate, sorry Badaun gate Delhi में है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, शिवाजी का राज्याभिषेक किस गढ़ में हुआ था? तो ये पूर्णागढ़ है, नागपुरगढ़ है, सतारागढ़ है, रायगढ़। तो रायगढ़ में इनका राज्याभिषेक हुआ। तो प्लीज़ I hope video पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। कमेंट जरूर करिएगा क्योंकि प्यारी प्यारी कमेंट का इंतजार रहता है। और आप किस पर वीडियो चाहते हैं वो बताएं, क्योंकि इस पर वीडियो एक और आएगा, इसके साथ में History का टॉपिक फिनिश और आपकी University एग्जाम बहुत अच्छे से निपट जाएँ I hope. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.